हरे खृष्णा आज दो पहर की उनके दिल की बाते ये रहेगा टॉपिक और क्या हो सकती है वो बाते ये जानने की कोशिश करेंगे आज के रिरिंग से कुछ लेंगे टारफी कार्ट्स और साथी साथ कुछ और अरकल मेसेज़िस तो शुरुबात करेंगे कार्ट शफल करके बाति बाते का टुड़ किरेंगे आजके बाते कुछत्स तो कम दोत्व दो अरार बाते का गते सीपिक नहींगे कर्फ गह जहर दृझ झेगाम हो छुछतीं मुछत्स यम मुव किर रहे सोब दित्व प्रप्राइब सेबस्टें प्रप्राइब सेखान पहला ही जो कार्ड मिला है वो है सेवन अप कप्स वाटर साइन कैंसल स्कॉर्पियो वाइसिस ये कार्ड रिवर्स आया है जिसका मतलब है कि इस परस उनको लग रहा है कि इनकी जिंदगी की कोई भी विश पूरी नहीं हो रही यहां पर हर एक कप में कुछ न कुछ चाहते है ऐसा ये कार्ड बताता है तो जैसे इनसान खोया रहता है मेरी ये चाहत है ये पूरी होनी चाहिए वो भी चाहत है या फिर कुछ ऐसी चाहते जो पूरी हो चुकी है उनके बारे में भी इनसान सोचता है लेकिन ये कार्ड रिवर्स है जिसका मतलब है जैसे अगर आप कप म कुछ बचता ही नहीं वैसे ही इस पॉसन को भी लग रहा है कि जैसे जिन्दगी में बिल्कुल भी कुछ मन के मुताविक नहीं हो रहा है जिस वज़े से आप कहा सकते हैं साइडनेस की एनरजी थोड़ी सी ज्यादा है फिरह स्ट्रेंट लियो का कार्ण है यहां पे बी रही है तो भी दोनों को यह ऐसास दिल में जादा फील होता है कि दोनों भी एक दूसरे को चाहते हैं बागि मैटर कुछ नहीं करती बाते इस रिश्टे में तो यहां पे भी यह परसन जल से जल कैसे यूनियर में आ सकते हैं यह सोच रहे हैं फिरह था एंप्रेस Empress की energy ऐसी होती कि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत तो होती है खूबसूरत मतलब अपनी जो भी dressing style वो करती है उसमें वो अच्छा ही दिखती है इतना ज़्यादा अच्छा लोग उसका होता है कि हजारों लोगों में भी कोई भी उसकी तरफ जानते पार इतना वो अपने आपको maintain करके रखती है साथ यसाथ बात करने का तरीका सूजबूज सभी बाते उसकी बहुत ज़्यादा आच्छी होती है तो यहाँ पे भी आपके person कुछ आपकी ऐसी बातों को लेके सोच रहे है अगर आपने रिसेंटली जैसे दिवाले के लिए कुछ पोस्ट डाली है या फिर कुछ फोटो अगर अपलोड किये है तो हो सकता है उन फोटो को देख की भी ये कुछ imagination में कोई है या कोई है पिर है 10 of pentacles और sign तौरस वर्गो या फिर क्या परका 10 मतलब completion का card होता है ये card ही अपने आप में सब कुछ बता रहा है घर के बुजर्ग भी है, एक couple भी है, बच्चे भी है, pets भी है, घर भी है यानि कि यहाँ पे इस picture में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है वैसे ही आपके person को लग रहा है कि अगर उनके दिल की ख्वाइश पूरी हो जाती है तो उनको भी जिन्दगी में और कुछ नहीं चाहिए बस यहीं तो हर कोई चाहता है हसी खुशी एक खुश हाल परिवार और अपनों के साथ जिन्दगी बिताना तो यह सपना वो पूरा करना चाहते है यानि कि अभी अगर त्योहार चल रहा है तो यहाँ पर यह आपको काफ़ सदब मिस कर रहे है या फिर आपकी एनरजी इनको मिसिंग फील हो रहे जिस वज़े से थोड़ा सा यह person उदास है फिर है नाइन उप सौंट से अरसाइं जबने लिफरा आक्विरिया यह स्लीपलेस नाइट्स को लेकि गार होता है बहुत ज़्यादा यह person सोच सोच के परिशान हो रहे है ज़तकी में आगे भी वढ़ना चाहते हैं जो कुछ अपने सपने भी पूरे करना चाहते है जो सपने पूरे नहीं हो रहे हैं उनकी भी बाते इनको तकलीव दे रहे है तो कुछ मिली जुली बाते हैं जिनको लेके इनके दिलो दिमाग में काफी कुछ उथल-फथल मची होई है और अगर उपर से आपसे मिल नहीं पा रहे हैं तो वो एक बात इनको डिस्टक्स जादा कर दी जिस होज़े से इनकी रातों की नहीं दूली चुकी है फिर है दफूल, ये कार्ट रिवर्स आया है जिसका मतलब है नई शुरुआत करना चाहते हैं या चाहती हैं लेकिन ये रास्ता उनको समझ में नहीं आरा कि आगे तो रास्ता ही नहीं है मतलब आगे के दिक्ते उनको ज्यादा परेशान कर रही है या पिर आप कहा सकते हैं प्रेजन्ट मोमेंट में जो भी हालात है उसकी वज़े से ये आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और ये केरलेस होने का कार्ड होता है या फिर केरफ़ी होने का ये रिवर्स आएंज जिसका मतलब भी है कि काफ़ी ज़्यादा आपके परसन या तो एंक्शियस होए है मतलब बहुत ज़्यादा सोच सोच के परिशान हो रहे है या फिर कुछ बातों में बार-बार री तिंकिंग चल रही है बार-बार उन्ही बातों को लेके सोचना उन्ही खयालों में खोए रहना निगेटिव माइंड सेट में थोड़ा सा फसा रहना ऐसा भी आप कह सकते हैं फिर है टू अफ मैंड फायर साइन एरिस लियो साइटिरियस यहाँ पे दूइधा में है यह परसन कुछ रहा कुछ तो आक्शन लेना है लेकिन कौन सा आक्शन लेना चाहिए यह वो सोच विचार करके डिसाइड नहीं कर पा रहे है और फानल कार्ण है सिक्स ओप सौर्स तीन लोग है लेकिन तीनों का भी चहरा हम नहीं देख पा रहे हैं वैसे ही आपके परसन या तो किसी के साथ कुछ बाच्चित करने की कोशिश कर रहे हैं कोई दोस्त हो सकता है घर में कोई रिष्टिदार हो सकता है घर का सदस से कोई हो सकता है लेकिन उनसे बाच्चित करके इनको अपने प्रॉब्लिम का सुलूशन नहीं मिल पा रहा और इसी वज़े से ये सोच रहे है कि आगे जिन्दगी नजाने इनको कहां पे ले जाएगी तो अपनी जिन्दगी को लेके थोड़ा सा उदा से ही ज्यादा च्छाई हुई है इनके दिलो निमार पे अब देखते हैं औरैकल कार्ड्स कांटम्पलेशन तो जो भी डिसाइड किया है बस अब उसको पूरा करना है ये उनकी प्रेजन फूर्मेंट में चाहत है मतलब सोच वीचर तो काफी जादा हो चुका है अब बस प्रेपरेशन बहुत हो गई अब आक्शन लेने का वक्त है ये उनको भी समझ में आ रहा है पिर है सॉलिडूड जैसे है इसने काफी अपनी मेहनत से ये घर सजा के रखा है वैसे ये आपके वरसन ने जिदगी में छोटी छोटी खुशियों को लेके वी काफी कुछ सोच के रखा है और ये खुशियां उनको किसी भी हालत में रियालिटी तक ले जानी है अब वो होगा कैसे ये सोच रहे है फिर है ब्लिस इसके टेहरे पे जो स्माइल है ये इमाजिनेशन में भी खुई हुई हो सकती है यारी कि आने वाले फ्यूचर को लेकि कुछ एहसास भी उनको महसूस हो रहे है जो कही न कही उनको मुस्कुराता मुस्कुराने पे शायद मजबूर कर रहे है बिताना ये सोच कि ये जरूर मुस्कुरा रहे है लेकिन प्रेजन्ट लंभे में तो जिन्दगी कुछ और ही है पिर है कम्यूनिटी यहां पे जैसे हर कोई एक दूसरे से मिल रहा है भी क्योहार है घर में या तो रिश्टदार वगएर आये हो सकते हैं या पिर अपने फ्रेंट सर्कल में भी किसी से मिल जूर रहे है जहां पर शायद इनकी शादी को लेके जिक्र हो रहा है कब ले रहे हो शादी के लड़ो या पिर शादी के बारे पर क्या सोच रहे है ऐसे सवाल उनके जवाब देते देते शायद ये परसन ठक चुके हैं या फिर आप क्या सकते हैं इनके घरवाले परेशान हो चुके हैं कि हम आकित कब तक लोगों को जवाब देंगे या फिर उनके सवालों का हमारे पास कोई जवाब नहीं है फिर हैं अबैंडन मेंड इनको ऐसा लग रहा है कि शायद किसी वज़े से आप इनसे नाराज है और आपने इनको थोड़ा सा अकेला छोड़ दिया है तो जो भी एनरजी इनको महसूस हो रही है ये काफिज़ा लोनली रेस्की है मतलब जान बुच कि आप उनको पोल्ड शोल कर रहे हैं और फाइनल काड है गार्ड ये जैसे एंजल है ये इन दोनों बुच्छों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं वैसे ही आपके परसन हेलफ लेने की कोशिश कर रहे हैं ये थोड़ा सा मैनिफेस्टेशन को लेके भी आप काड कह सकते हैं जो बाते असलियत में मेहनत करन जो भी आप नाम दे उनको इनको बस यही लग रहा है कि अब वही है जो इनकी गारी सही ट्रैक पर ला सकते हैं या पर इनको संभाल सकते हैं तो काफी ज़्यादा सैडनेस से निकलने की कोशिश जरूरी ये कर रहे हैं या कर रहे हैं ये था आज का रिडिंग जेनल रिडि